Hi foodies, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ आम की चटनी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। बहुत ही चटपटी रेसिपी है ये। चलिए फटाफट वीडियो शुरू करते हैं। चटनी बनाने के लिए हमें सबसे पहले लगेंगी कैरी। यहाँ मैंने दो कैरी लिए हुए हैं, एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है और कुछ ड्राई कोकोनट लिए हुए हैं। सूखा हुआ जो कोकोनट होता है इसे मैंने पीसेस में कट कर लिया है। एक चम्मच क्यूमिन सीड्स ली है यानी जीरा, एक चम्मच मैंने यहाँ सौंफ ली है। यहाँ मैंने एक ब्लैक सॉल्ट लिया है, काला नमक और सफ़ेद नमक दोनों एक एक चम्मच लिया है। और इसके साथ ही हमें धनिया लगेगी तो अच्छी बहुत सारी जितनी भी हो सके मैक्सिमम आप धनिया ले लें। तीन से चार आप इसमें मिर्च ले लें और कुछ पुदीने के पत्ते ले लें। और इसके साथ अब हम सबसे पहले आम को छील लेते हैं अच्छी तरह से, क्योंकि आम का जो छिलका होता है वो हार्ड होता है, इसीलिए हमें इसे छीलना ज़रूरी है, वरना ये चटनी में बीच बीच में आता है। तो अब सबसे पहले मैं इसे छील लेती हूँ। इसके बाद इसके मैं छोटे छोटे पीसेस कर लूँगी जिससे कि मिक्सर में ये अच्छी तरह से ग्राइंड हो जाए। इसकी जो गुठली होती है अंदर की, इसे आप फेंके नहीं। इसको मैं बाद में दाल में डाल के यूज़ करती हूँ, इसीलिए मैं इसे कभी नहीं फेंकती। आप भी दाल में डाल के इसे उबालें तो इसका जो फ्लेवर है खट्टा सा बहुत अच्छा फ्लेवर आता है इसका। तो इसलिए आप इसे फ्रिज में स्टोर करके दो से तीन दिन रख भी सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं कि मेरे पूरे पीसेस अच्छी तरह से कट चुके हैं। अब हम एक मिक्सर ग्राइंडर लेंगे और इसमें सबसे पहले हम ड्राई इंग्रेडिएंट्स डाल देते हैं, जैसे कि अदरक है और इसके साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ नारियल, सूखा नारियल। इसकी जगह आप गीला नारियल भी यूज़ कर सकते हैं। और इसके साथ ही मैं इसमें सौंफ डाल रही हूँ, जीरा डाल रही हूँ। अब मैं इसमें दोनों नमक डाल देती हूँ। इसके साथ आप चाट मसाला भी ऐड कर सकते हैं। और अब मैं इसमें मिर्चियाँ डाल रही हूँ। मिर्चियाँ मैंने तीन से चार ली हैं क्योंकि मुझे तीखी चटनी पसंद है। आप कम भी कर सकते हैं अपने टेस्ट के हिसाब से। और अब मैं इसमें आ, सारे कटे हुए आम डाल देती हूँ। और इसके बाद ऊपर से इसमें मैं धनिया और पुदीना दोनों पत्तियाँ डाल दूँगी। तो जो हार्ड इंग्रेडिएंट्स है वो मैंने पहले डाले हैं, जिससे कि वो पहले अच्छी तरह से पिस जाएँ और बाद में पत्ती वाले इंग्रेडिएंट्स है जो मैंने बाद में डाले हैं। ये स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट है, आप भी हमेशा जब भी चटनी पीसें तो इसी तरह से पीसें, इससे आपकी चटनी बहुत जल्दी पिस जाएगी। पीसना हमें थोड़ा-थोड़ा करके ही है, इसमें मैंने पानी नहीं डाला है। तो ये आप देख सकते हैं हमारी चटनी बहुत अच्छी तरह से मैश होके पिस चुकी है, बहुत अच्छा टेक्सचर आया है इसका। बिल्कुल पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है आपको इसमें। अगर आपको इसे लंबे समय तक स्टोर करना है तो आप इसमें दो चम्मच विनेगर या फिर गरम तेल भी डाल सकते हैं।
और ये हमारी चटनी बनकर तैयार है। इसे आप किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। खाने के साथ आप हमेशा इसको लें। ये फ़ायदेमंद भी है क्योंकि इसमें पुदीना डला हुआ है। आई होप आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगे तो इसे लाइक ज़रूर कर दीजिए, अपने फ्रेंड के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। हम फिर मिलेंगे अपनी अगली रसोई में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।